हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत करते हैं फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल डिस्ट्रिक्ट ज्ञान में। तो आज हम आपको एक गुड न्यूज़ जो है वो बताने वाले हैं। तो ये जो गुड न्यूज़ है ये स्कॉलरशिप के बारे में है। तो अगर आपने भी सेशन 2023-24 में स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था तो ये वीडियो आपके लिए है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो dr ambedkar scholarship है या फिर जो नेशनल स्कॉलरशिप जो पोर्टल पर जो स्कॉलरशिप अप्लाई की गई थी या फिर जो एनएमएमएस या पीएसटीएससी के रिगार्डिंग जो स्कॉलरशिप थी तो उसके रिगार्डिंग काफ़ी सारी जो अपडेट्स है वो आ चुकी हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा डॉक्टर हरगोबिंद खुराना स्कॉलरशिप के बारे में। तो पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से अपना जो शेयर है वो उसका जो बजट है वो जारी कर दिया गया है। तो जल्द ही आपके अकाउंट में जो राशि है स्कॉलरशिप की वो पहुंच जाएगी। तो सबसे पहले जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिस हैं वहाँ पर आपकी जो राशि है पहुँचेगी, उसके बाद स्कूलों और स्कूलों की तरफ से वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद डायरेक्ट आपके अकाउंट में जो स्कॉलरशिप की अमाउंट है वो भेज दी जाएगी। तो इसके लिए जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था तो वो एक बात ज़रूर ध्यान में रखें कि उन्होंने जो भी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया है तो जो बैंक अकाउंट उन्होंने दिया था वो एक्टिव होना चाहिए। इसके अलावा उनका जो अकाउंट नंबर है वो आधार कार्ड के साथ सीडेड होना चाहिए। तो ये दो चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, अदरवाइज़ आपका जो स्कॉलरशिप है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आप अपना जो अकाउंट है उसको चेक कीजिए, अगर आपने उस अकाउंट में कोई ट्रांजैक्शन नहीं की है तो उसको ज़रूर एक्टिव कीजिए। चाहे आप सौ रुपये पाँच सौ रुपये ज़रूर उसमें सबमिट करवाइए, जिससे कि आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव रहे। इसके अलावा अपने बैंक से भी ज़रूर कंफर्म कर लीजिएगा कि क्या आपका अकाउंट जो है वो आधार कार्ड से सीडेड है या नहीं है। तो इसके अलावा जो एनएमएमएस की अमाउंट है वो भी जारी होने वाली है, तो उसके संबंध में भी जो लिस्टें हैं वो वेरीफाई करवाई जा रही हैं। जल्द ही जो एनएमएमएस की जो स्कॉलरशिप की अमाउंट है वो भी आपके अकाउंट में डायरेक्ट जो है वो ट्रांसफ़र कर दी जाएगी जब भी जारी होगी। बट उससे पहले क्या होता है कि जितने भी स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया होता है तो उनकी जो अकाउंट नंबर है या जो उनका डाटा है वो वेरीफाई किया जाता है। तो इसलिए आप अपना जो अकाउंट नंबर है या फिर आधार कार्ड लिंक है वो ज़रूर चेक कर लीजिए। और जब आपकी सारी जो चीज़ें हैं वो वेरीफाई हो जाएंगी तो स्कॉलरशिप की जो अमाउंट है आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। तो, तो तीन स्कॉलरशिप के मेरे बारे में आपको मैंने बताया, doctor Hargobind Hargobind Khorana sorry doctor Ambedkar portal पर जिन्होंने अप्लाई किया था उनके लिए स्कॉलरशिप है, एनएमएमएस की स्कॉलरशिप है। इसके अलावा नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर जिन्होंने अप्लाई किया था कम्युनिटी स्कीम में या फिर और स्कीम में जिन्होंने अप्लाई किया था, तो उन सभी की जो स्कॉलरशिप की अमाउंट है वो लगभग डिपार्टमेंट की तरफ से, पंजाब सरकार की तरफ से या सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जारी कर दी गई है। तो जल्द ही सारी चीज़ें वेरिफिकेशन होने के बाद आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। तो जैसे ही हमें कोई अपडेट आएगी तो हम आपके साथ एक बार फिर से शेयर कर देंगे। तो इसके लिए चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे जो भी अपडेट्स आएंगी वो आपको पहुंचती रहेंगी। तो चलिए मिलूंगा आपके साथ नेक्स्ट नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।